हेलो दोस्तों, आप लोग का स्वागत है H2O STUDY channel में। हम लोग मैथ पढ़ रहे थे। मैथ में हम लोग नाव से रिलेटेड क्वेश्चन कर रहे थे। नाव जो बोट होता है उससे रिलेटेड कर रहे थे। नाव के धारा में चल रहा है तो अगर धारा के विपरीत दिशा में चलेगा तो क्या क्या वेलोसिटी होगा, तो इसका हम लोग कॉन्सेप्ट पढ़ लिए थे। कॉन्सेप्ट इसका प्रीवियस वीडियो में पढ़े हुए थे, तो इसका लिंक दे देंगे ऊपर आई बटन में भी लिंक रहेगा और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देखिएगा तो लिंक वहां से मिल जाएगा, ठीक। और ये तो मैथ हो गया। और आप लोग फिजिक्स और केमिस्ट्री इसका जो जागरण क्लासेस हुआ है, जागरण ऑनलाइन क्लासेस, आप लोग उसको जरूर देखिएगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोग सर्च कीजिएगा, ऊपर में सर्च कीजिएगा POLYTECHNIC, POLYTECHNIC जागरण, POLYTECHNIC जागरण लिखिएगा तो अपने आ जाएगा। POLYTECHNIC जागरण क्लासेस लिखिएगा, इतना सर्च कीजिएगा सब आ जाएगा। जो भी नए लोग जुड़े हुए हैं सब लोग उसको देखिएगा, POLYTECHNIC जागरण क्लासेस। उस-, उसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो का टोटल पाँच पाँच सौ का सीरीज करवाया हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट है वो, उसको सभी लोग देखिएगा। तो आज हम लोग आगे पढ़ते हैं। इससे हम लोग क्वेश्चन कर रहे थे, नाव वाला क्वेश्चन कर रहे थे, तो इसका आज हम लोग को लास्ट पार्ट है। ट्रेन से रिलेटेड क्वेश्चन करवा दिया, नाव से रिलेटेड आज, आज ये खत्म हो जाएगा। इसके बाद फिर आप लोग को हम या तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन या तो जो ट्रायंगल का कॉन्सेप्ट है सिमिलर और कॉन्ग्रुएंट का, उससे क्वेश्चन करवाएंगे। पहले कॉन्सेप्ट फिर क्वेश्चन, ठीक। और प्लेलिस्ट जरूर चेक करते रहिएगा, प्लेलिस्ट देखते रहिएगा वहां से। तो देखिए इसका कॉन्सेप्ट हम क्या बताए थे, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट आज रिवाइज कर देते हैं। देखिए इसमें क्या है, एकदम सिंपल है, एकदम सिंपल है क्या कि इधर नाव चल रहा है, सॉरी इधर नदी बह रहा है, लाइट, इधर नदी बह रहा है, नदी में क्या चल रहा है, यहाँ नाव चल रहा है, नाव। तो देखिए नाव, ये जो नदी है, इस नदी का कुछ अपना तो वेलोसिटी, नदी में पानी चल रहा है तो इसका कुछ तो अपना वेलोसिटी होगा ना, इसका कुछ अपना भी वेलोसिटी होगा। तो ये इसमें नाव भी चल रहा है, तो ये नदी का वेलोसिटी हम लोग y मानते थे और नाव का वेलोसिटी क्या x मानते थे। यानी अगर नाव शांत जल में, देखिए शांत जल में नाव अपना स्पीड से चल रहा है कितना, x kilometre प्रति घंटा की रफ्तार से, और y ये किसका था, ये नदी में जो पानी है यानी धारा का चाल, ये क्या है, धारा का चाल, ये है धारा का चाल, ठीक। और अगर यहां से क्वेश्चन हम लोग से बोल देता था कि अगर नाव का, नाव का गति, नाव का गति धारा के, धारा की दिशा में, तो देखिए नाव का गति धारा के दिशा में क्या आता है, तो जिसमें नाव का भी वेलोसिटी, नाव का वेलोसिटी तो अपना ही है, प्लस में धारा का वेलोसिटी है, दोनों क्या होता था, ऐड हो जाता था, यानी x प्लस वाई हो जाता था। और क्या है कि अगर नाव की गति, नाव की गति धारा के विपरीत दिशा में, यानी हम लोग को नाव को किधर से ले जाना है, इधर से ले जाना है, तो विपरीत दिशा में क्या होगा, जो स्थिर जल में धारा, स्थिर जल में जो नाव का वेलोसिटी था उसमें से अगर हम लोग माइनस घटाएंगे धारा का चाल, तब ने अपोजिट डायरेक्शन में जाएंगे। यही कॉन्सेप्ट हम लोग को क्या करना था, याद रखना था।
तो यहाँ से हम लोग को क्या पूछ सकता है कि देखिए नाव का गति और धारा के दिशा, अगर नाव का गति धारा के दिशा में, धारा के डायरेक्शन में जा रहा है तो उसका, तो नाव का वेलोसिटी क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वाई, क्योंकि ये तो नाव का ही वेलोसिटी है। और अगर नाव का वेलोसिटी धारा के विपरीत दिशा में जा रहा है तो नाव का वेलोसिटी क्या हो जाएगा, एक्स माइनस वाई हो जाएगा। और अगर यहाँ से निकालना हो, जैसे एक्स किसका वेलोसिटी था, एक्स नाव का वेलोसिटी था और वाई किसका था, धारा का वेलोसिटी। तो यहाँ से निकालना हो अगर नाव का चाल, नाव का चाल जैसे एक्स माने हैं या एक्स ही मानने मान के रखिए, तो नाव का चाल केवल लिख दे रहे हैं, नाव का चाल कुछ भी मान लीजिएगा, तो नाव का चाल केवल निकालना हो तो क्या हम लोग करेंगे, एक्स प्लस वाई। अगर नाव का वेलोसिटी निकालना हो तो डायरेक्ट यहाँ से निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं हम लोग, एक्स प्लस वाई बटा टू से डायरेक्ट निकाल सकते हैं। ये अगर धारा की दिशा में रहेगा तब, अगर नाव का चाल, नाव का चाल अगर विपरीत दिशा में निकालना है तो हम लोग क्या करेंगे, एक्स माइनस वाई बटा टू। देखिए यहाँ तो है ही इक्वेशन, इसको सोल्यूशन कीजिएगा तो खुद ही निकल जाएगा एक्स और वाई, अगर ये एक्स और वाई निकालना हो तो। तो क्वेश्चन अब इससे स्टार्ट करते हैं, इतना कॉन्सेप्ट हम पहले पढ़ा चुके थे। तो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है कि एक नदी का बहाव तीन किलोमीटर प्रति घंटा है। एक क्या है, एक नदी है, देखिए नदी का बहाव, नदी में पानी है तो नदी में पानी है तो उस पानी का बहाव को हम लोग y मानते हैं, एक्स और वाई मानने के लिए सिखाएं। तो नदी का बहाव कितना है, y बराबर है तीन किलोमीटर पर घंटा के रफ्तार से बह रहा है। और बोलता है एक नाविक शांत जल में पांच किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से नाव चला रहा है, तो नाव का चाल, देखिए नाव का चाल शांत जल में, यानी इसमें पानी का जो बहाव है उसको ऐड नहीं किया गया, नाव का चाल शांत जल में, शांत जल में इसको हम लोग क्या मानते हैं, एक्स, एक्स बराबर हम लोग को क्या दिया हुआ है, पांच किलोमीटर प्रति घंटा दिया हुआ है। तो बोलता क्या है कि बहाव के विपरीत दिशा में, तो बहाव के विपरीत दिशा में तो एकदम आसान था, और इसी टाइप से क्वेश्चन पूछता है, केवल लैंग्वेज समझना है। तो अगर बहाव के विपरीत दिशा में पूछ रहा है, बहाव के विपरीत दिशा में अगर नाव का चाल पूछ रहा है, नाव का चाल, तो नाव का चाल विरुद्ध ना, नाविक का चाल यानी नाव का चाल क्या हो जाएगा, एक्स माइनस वाई। तो अभी जस्ट बताएं, अगर धारा के दिशा में चलेगा तो नाव का चाल क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वाई। अगर धारा के विपरीत दिशा में चलेगा तो एक्स माइनस वाई। एक्स कितना हम लोग को पांच माइनस तीन बराबर क्या दो किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से ये जो नाव है वो विपरीत डायरेक्शन में जाएगा। ठीक, तो ये फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोलता है, सेकेंड क्वेश्चन। आज थोड़ा ज्यादा लंबा सोच रहे हैं कि आज आठ दस क्वेश्चन करवा देते हैं, इसके बाद फिर पीडीएफ आप लोग को दे देंगे, फिर वहां से सॉल्यूशन कीजिएगा। तो देखिए अगला क्या बोलता है, अगला क्या बोलता है, हो, हो, हा, हा, हा।
देखिए अगला बोलता है कि एक व्यक्ति है, एक व्यक्ति एक समान गति से तैरता हुआ, तैरते हुए धारा के दिशा में पांच किलोमीटर पर पांच घंटा में बीस किलोमीटर। देखिए एक व्यक्ति है वो एक समान गति से तैरता हुआ धारा की दिशा में, यानी ये क्या है, ये धारा की, धारा की दिशा में चल रहा है, धारा की दिशा में वो पांच घंटा में यानी पांच आवर में बीस किलोमीटर क्या करता है, तैर जाता है, यानी धारा के दिशा में पांच घंटा में बीस किलोमीटर चल जाता है। तथा इतने ही समय में, यानी इतने ही समय में, यानी पांचे घंटा में, पांचे घंटा में धारा का विपरीत, यानी पांचे घंटा में इसका धारा के विपरीत, धारा के विपरीत पांचे घंटा में कितना चल जाता है, धारा के विपरीत पांचे घंटा में ये दस किलोमीटर चल जाता है। तो पूछता है कि धारा का बहाव, इसका मतलब समझें कि धारा का दिशा में अगर पांच घंटा, धारा का दिशा में पांच घंटा में बीस किलोमीटर चल रहा है कोई आदमी, तो इस आदमी में धारा का दिशा में अगर चल रहा है तो इसमें देखिए दोनों वेलोसिटी ऐड है, है ना, ऐड ऐड है ना, यानी धारा के दिशा में, यानी जो धारा का चाल है, धारा का चाल वो भी ऐड है, वो भी है धारा का वेलोसिटी यानी धारा का स्पीड प्लस जो आदमी तैर रहा है उसका भी स्पीड इसमें इंक्लूड है। इसको सोचिए। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि जो भी धारा के दिशा में चल रहा है उसका वेलोसिटी निकाल लेते हैं। तो इसमें देखिए दोनों वेलोसिटी निकलेगा, यानी x प्लस वाई दोनों वेलोसिटी निकलेगा। कैसे से समझे ना, धारा के दिशा में चल रहा है, इसको गौर से सोचिएगा कि धारा का दिशा में चल रहा है, यानी धारा का दिशा में पानी तो है ही है, पानी का अपना रफ्तार होगा, प्लस उसमें क्या कर रहा है, नाविक है, तो नाविक का तो अपना भी रफ्तार होगा ना, यानी धारा प्लस नाविक दोनों जब मिलता है तो पांच घंटा में बीस किलोमीटर चलता है। तो हम लोग यहाँ से वेलोसिटी नहीं निकाल सकते हैं। एक्स प्लस वाई क्या है, एक्स प्लस वाई है दोनों का velocity, x plus y velocity है, तो वेलोसिटी चाल बराबर कैसे निकलेगा, चाल बराबर इसका देखिए दूरी बराबर चाल गुने समय होता है, तो चाल बराबर दूरी बटा समय, दूरी कितना है हम लोग का बीस बटा पांच, तो यहाँ से क्या निकलेगा पंचंगा बीस, चार किलोमीटर पर घंटा। यानी जब धारा की डायरेक्शन में चल रहा था तो पानी और सॉरी आदमी, नाविक और पानी दोनों मिल के चार किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से चल रहा था, इसलिए वो पांच घंटा में बीस किलोमीटर चल गया, ठीक। और धारा के विपरीत दिशा में यानी एक्स माइनस वाई क्या हो जाएगा दस बटा पांच, यानी पांच दूनी दस, दो किलोमीटर पर घंटा। तो हम लोग से यहाँ से पूछ क्या रहा था, पूछ रहा था कि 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 धारा के बहाव की गति, यानी एक्स किसका बहाव है, एक्स देखिए एक्स किसका बहाव है, एक्स है जो उसमें क्या बोलते हैं नाव, एक्स क्या है, एक्स नाव का बहाव है, और वाई किसका था, वाई है किसका, धारा के, यानी जो पानी है उसका बहाव है। तो यहाँ से वाई का वैल्यू पूछ रहा है, तो वाई का वैल्यू तो यहाँ से डायरेक्ट निकाल सकते हैं, वाई बराबर क्या है, Y बराबर तो डायरेक्ट यहाँ से निकाल सकते हैं, y बराबर चार माइनस दो बटा दो बराबर क्या हो जाएगा, दो बटा दो यानी एक किलोमीटर पर आवर। तो ये तो y निकला, यहाँ से इक्वेशन x प्लस वाई बराबर चार और x माइनस वाई बराबर दो, तो यहाँ से डायरेक्ट y बराबर क्या निकल जाता है, x माइनस वाई बटा दो। या नहीं तो क्या कीजिए, सोल्यूशन कर दीजिए जैसे आप लोग की इच्छा। ट्रिक से समझिएगा तो ट्रिक से, या नहीं तो यहाँ से सोल्यूशन तो कर ही सकते हैं। x प्लस वाई बराबर चार दिया है, x माइनस वाई बराबर दो दिया है, दोनों में सेम ही प्रोसेस है, सेम ही चीज करना है, कुछ नहीं करना है। ओहो, क्या कीजिए कि दोनों को घटा दीजिए, तो यहाँ माइनस होगा, यहाँ प्लस होगा, यहाँ माइनस होगा, ये, ये कैंसिल आउट, वाई वाई क्या हो जाएगा, टू वाई हो जाएगा, चार में से दो गया दो, तो वाई बराबर क्या हुआ, वन आया, यानी वाई बराबर वन किलोमीटर पर आवर। वाई किसका चाल था, धारा यानी जो पानी का चाल था, तो पानी का चाल कितना है, स्पीड एक किलोमीटर पर आवर। और अगर यहाँ जो ये चल रहा है, नाव चल रहा है, अगर नाव का भी स्पीड निकालना है तो नाव का स्पीड एक्स है, तो उसको कैसे निकालते हैं, एक्स प्लस वाई, यानी एक्स प्लस वाई कितना है, चार, चार बटा दो बराबर क्या हो जाएगा, दो, यानी दो किलोमीटर पर आवर के रफ्तार से वो चल रहा है, नाव चल रहा है, और एक किलोमीटर पर रफ्तार से क्या चल रहा है, पानी उसमें क्या चल रहा है। ठीक, अच्छा सॉरी ये सही नहीं हुआ, गड़बड़ हुआ है कुछ, यहाँ तो गड़बड़ हुआ। यहाँ क्या x प्लस वाई मतलब चार प्लस दो ना होगा, यहाँ x बराबर क्या हो जाएगा, चार प्लस दो बटा दो ना होगा, क्योंकि यहाँ से सॉल्यूशन कीजिएगा x प्लस एक्स और चार और दो छः, छः बटा दो यानी तीन किलोमीटर पर आवर, तब ना होगा एक्स ए नाव तीन किलोमीटर और एक किलोमीटर पानी, तो नाव प्लस पानी बराबर चार किलोमीटर, और नाव, नाव माइनस पानी बराबर यानी तीन माइनस एक बराबर दो किलोमीटर। तो यहाँ पे जो भी पूछ रहा था वो धारा का बहाव, तो धारा का बहाव एक किलोमीटर पर आवर होगा। आप लोग को भी ऑप्शन दिख रहा होगा। तो इसी टाइप से क्वेश्चन जनरली पूछेगा, थोड़ा सा यही है कि सोचना पड़ता है। अब थोड़ा सा लेवल बढ़ाएं, लेवल बढ़ाते हैं थोड़ा सा, देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोलता है, अगला, अगला क्वेश्चन मस्त है। देखिए बोलता है क्या, शांत जल में एक नाव की चाल धारा की चाल से 6 किलोमीटर प्रति घंटा अधिक और धारा के विरुद्ध 18 किलोमीटर तथा धारा के साथ 32 किलोमीटर जाने में नाव को कुल 7 घंटे लगते हैं। तो शांत जल में नाव की चाल किलोमीटर प्रति घंटा में क्या होगा?
ये बोल रहा है, तो इसको हम लोग को निकालना होगा। तो देखिए इसको सॉल्यूशन कैसे करेंगे। स्टार्टिंग में क्या बोला कि शांत जल में एक नाव की चाल धारा की चाल से 6 किलोमीटर अधिक है। मतलब क्या, धारा की चाल, धारा की चाल को अगर हम लोग कुछ एक्स वाई कुछ भी मान लें तो नाव की चाल क्या हो जाएगा, नाव की चाल शांत जल में, यानी शांत जल में है, ठीक, यानी इसमें धारा से कोई लेना देना नहीं है। धारा से कितना, छह, छह, छह किलोमीटर पर घंटा क्या है, अधिक है, यानी ये चाल निकल गया, ये वेलोसिटी निकल गया, इतना एक किलोमीटर पर घंटा, इतना किलोमीटर पर घंटा धारा की चाल। और बोलता क्या है कि अगर धारा के विरुद्ध 18 किलोमीटर और धारा के साथ 32 किलोमीटर चले तो हम लोग को टोटल समय कितना लगता है, 7 घंटा लगता है। तो अगर हम लोग धारा, धारा के साथ, धारा के साथ प्लस धारा के विरुद्ध, धारा के विरुद्ध चलें तो हम लोग को टोटल टाइम कितना लगता है, 7 घंटा लगता है। तो धारा के साथ अगर हम लोग चलते हैं कितना किलोमीटर, 18 किलोमीटर, तो कितना समय लगता है। फिर धारा के विरुद्ध चलते हैं तो कितना समय लगता है, दोनों मिल के कितना घंटा है, 7 घंटा। तो धारा के साथ चल रहे हैं तो उसके साथ समय कितना लगेगा, समय बराबर क्या हो जाता है, समय बराबर हो जाता है दूरी बटा चाल। शब्द बताए हैं, दूरी बराबर क्या होता है, दूरी बराबर समय, दूरी बराबर चाल गुने समय, और समय हम लोग को यहाँ निकालना है कि धारा के साथ वो कितना समय व्यतीत किया और धारा के विरुद्ध कितना समय व्यतीत किया, और दोनों मिलके 7 घंटा समय ले रहा है। तो टाइम निकालना है, तो टाइम बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ से डिस्टेंस बटा स्पीड बराबर टाइम। और धारा के दिशा में, धारा के दिशा में डिस्टेंस, धारा के दिशा में कितना कवर किया, धारा के साथ 32 किलोमीटर कवर किया, 32 बटा वेलोसिटी धारा के साथ, धारा तरफ वेलोसिटी कितना, धारा के साइड नाव का वेलोसिटी कितना, सबसे पहले नाव का वेलोसिटी एक्स होगा, सबसे पहले नाव का वेलोसिटी कितना, एक्स प्लस छह होगा, एक्स प्लस छह, और इसमें क्या होगा, एक्स ऐड होगा, क्यों, क्योंकि धारा का भी वेलोसिटी है, धारा के साइड मतलब धारा के डायरेक्शन में चल रहे हैं तो दोनों को ऐड करना होगा, यानी एक्स प्लस एक्स प्लस छह, ये प्लस होगा टाइम। और धारा के विरुद्ध चल रहे हैं, धारा के विरुद्ध कितना चले हम लोग, उसका समय कितना लगेगा, तो ब-, 18 किलोमीटर चले धारा के विरुद्ध, तो 18 बटा यहाँ कितना इसका वेलोसिटी होगा धारा के विरुद्ध, तो देखिए नाव का चाल कितना है, एक्स प्लस छह है, और धारा का चाल कितना है, एक्स है, तो नाव के चाल में से धारा के चाल क्या करेंगे, माइनस करेंगे, तब ना धारा का विरोध लगेगा। और, और जब धारा के साथ, धारा के, धारा जिधर मतलब धारा जा रहा है उधर और धारा के विरुद्ध दोनों तरफ डिस्टेंस कवर करते हैं तो हम लोग को टोटल टाइम कितना लगता है, 7 घंटा लगता है। बस यहाँ से सॉल्यूशन कर दीजिए, ये से ये कैंसिल आउट हुआ तो एक्स का वैल्यू निकाल दीजिए, एक्स एक्स क्या हो जाएगा यहाँ two x, two x plus three, two यहाँ से कॉमन निकालेगा तो टू से बत्तीस कटेगा तो सोलह दूनी बत्तीस यानी सोलह बटा नीचे क्या बचेगा, एक्स प्लस तीन बचेगा, प्लस यहाँ से छह त्रे अट्ठारह, छह त्रि अट्ठारह बचेगा बराबर सात। इस सात को इधर ले जाइए तो क्या हम लोग को मिलेगा, सोलह बटा एक्स प्लस तीन बराबर सात में से तीन गया चार। अब देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, सोलह बराबर हम लोग को क्या मिला, तो यहाँ से क्या क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो चार एक्स प्लस चार तिहाई बारह। अगर सोलह में से बारह घटाएँगे, सोलह माइनस बारह चार सोलह, यानी चार एक्स, यानी यहाँ चार, ये चार इधर आएगा, चार बराबर चार, एक्स बराबर क्या हो जाएगा चार, यानी एक्स हम लोग क्या माने थे धारा का चाल, यानी धारा का चाल एक्स किलोमीटर पर घंटा था, यानी जो पानी, पानी बह रहा है नदी में, पानी का वेलोसिटी कितना है चार किलोमीटर पर घंटा, और नाव का वेलोसिटी शांत जल में, शांत जल में क्या था उसके कंपेयर में छह किलोमीटर ज्यादा था, तो पानी का वेलोसिटी चार किलोमीटर था तो लेकिन इसके कंपेयर में छह किलोमीटर ज्यादा था नाव का चाल, यानी छह चार दस, सॉरी एक्स बराबर चार थोड़ी ना निकला, एक्स बराबर एक निकला ना, तो एक कटा, तो एक्स बराबर यानी पानी के चाल कितना हो जाएगा वन किलोमीटर, और ये कितना हो जाएगा छह और एक छह, ऐसा ना कि चल कहाँ नहीं रहा है, अरे छह और एक क्या हो जाएगा सात किलोमीटर, यहाँ सात किलोमीटर पर घंटा। तो दोनों का रफ्तार निकल गया कि नाव का चाल कितना होगा, तो नाव का चाल सात किलोमीटर पर घंटा लगा और पानी का रफ्तार कितना होगा एक किलोमीटर पर घंटा। यही तो इसमें निकालना था। इसमें पूछ रहा था क्या कि शांत जल में नाव की चाल किलोमीटर पर घंटा में, तो ये किलोमीटर पर घंटा ये। चलिए तो ये हो गया क्वेश्चन। तो इसी टाइप का क्वेश्चन आप लोगों को बहुत मिलेगा, इसी टाइप का क्वेश्चन मिलेगा, इसी टाइप का क्वेश्चन स्क्रीन पे भी दो चार क्वेश्चन लगा देंगे, उसको भी क्या करना, सॉल्यूशन करना। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या बोलता है। अगला क्वेश्चन भी अच्छा क्वेश्चन है। देखिए क्या बोलता है कि एक, अब आसान आसान है, ज्यादा ज्यादा भास्ट नहीं है। तो एक क्वेश्चन आप लोगों को और सॉल्यूशन करते हैं, इसके बाद फिर आप लोगों को दे देते हैं। इसके बाद इस चैप्टर को यहीं पे खत्म कर देंगे और इसके बाद आप लोगों को क्वेश्चन दे रहा है वो आप लोग थोड़ा सॉल्यूशन कीजिएगा, ठीक ना। कौन सा देखिए एक बोलता क्या है कि एक स्टीमर एक बंदरगाह से दूसरे बंदरगाह तक धारा के दिशा में चार घंटे में पहुँचता है तथा इतनी ही दूरी धारा के विपरीत पाँच घंटे में पार करता है। यदि धारा का वेलोसिटी दो किलोमीटर प्रति घंटा है तो दोनों बंदरगाहों के बीच की दूरी कितनी होगी? ये तो बड़ा अजीब क्वेश्चन पूछ रहा है, लेकिन देखते हैं क्या बोलता है। एक स्टीमर है, मतलब कि स्टीमर वही नाव है, वो एक बंदरगाह से दूसरे बंदरगाह तक धारा के दिशा में चार घंटे में पहुंच जाता है। यानी एक यहाँ बंदरगाह है, एक यहाँ बंदरगाह है, और एक नाव है वो यहाँ से चलता है और यहाँ तक पहुंचने में कितना समय लगता है, चार घंटा समय लग जाता है। लेकिन पानी का बहाव भी इधर है, ये धारा का डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक, उतना डिस्टेंस में चार घंटा में पहुंचता है। यदि इतनी ही दूरी धारा के विपरीत पांच घंटा में सॉरी धारा के दिशा में चार घंटे में पहुंचता है तथा इतनी ही दूरी धारा के विपरीत पांच घंटे में पार करता है। और देखिए यही डिस्टेंस है, लेकिन जब इधर से ये रिटर्न आता है तो इसको रिटर्न आने में कितना समय लगता है, पांच घंटा समय लगता है। देखिए धारा के दिशा में जा रहा था तो रफ्तार से चल जा रहा था, लेकिन जब विपरीत डायरेक्शन में आएगा तो थोड़ा ज्यादा समय लेगा, पांच घंटा टाइम लगता है। तो बोलता क्या है कि यदि धारा का वेग दो किलोमीटर प्रति घंटा, ये जो पानी है ये पानी दो किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से इधर भाग रहा है, तो बोलता क्या है कि दोनों बंदरगाहों के बीच की दूरी क्या होगा। तो यहां से यहां तक का डिस्टेंस है डी डिस्टेंस, वो क्या होगा वही पूछ रहा है यहाँ पे। तो इसको हम लोग कैसे सॉल्यूशन करेंगे, बड़ा आसान है, ज्यादा कुछ करना नहीं है। तो आराम से क्या करना है कि इधर से इधर जाने में चार घंटा का समय लिया और इधर से इधर आने में पांच घंटा का समय लिया, तो कुछ लेट कर लीजिए कि माना माना कि डिस्टेंस कितना कवर किया, डिस्टेंस दोनों दोनों समय में दोनों सिचुएशन में सेम डिस्टेंस कवर किया, एक्स घंटा एक्स, तो यहां से यहां तक क्या हुआ एक्स एक्स, इसको हटाओ, यहां से यहां तक एक्स किलोमीटर क्या किया डिस्टेंस कवर किया। जैसे ही एक्स किलोमीटर डिस्टेंस कवर किया तो यहां से मेरे को पूछने दीजिए, पानी पानी यहां से यहां एक्स किलोमीटर, तो जाते समय जाते समय कितना वेलोसिटी था, ध्यान रखिएगा कि ये जो धारा का वेलोसिटी है केवल और केवल धारा का वेलोसिटी दिया हुआ है, पानी वाला जो धारा है धारा का वेलोसिटी दिया हुआ है, धारा का चाल कितना दिया हुआ है, केवल धारा का चाल दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, धारा का चाल दो किलोमीटर प्रति घंटा दिया हुआ है, दो किलोमीटर पर घंटा के रफ्तार से धारा जा रहा है। तो यानी ये धारा का चाल है। तो यहां से देखिए कि इस डायरेक्शन में अगर चल रहा है, इस डायरेक्शन में, तो इस डायरेक्शन में देखिएगा, अगर धारा वाला डायरेक्शन में देखिएगा तो वो धारा वाला डायरेक्शन में चलने में चार घंटा का समय लग रहा है और डिस्टेंस कितना कवर कर रहा है एक्स किलोमीटर। तो धारा के चाल में अगर चलेगा तो उसमें देखिएगा क्या क्या ऐड होगा, धारा का चाल यानी जो पानी का चाल है वो प्लस में जो नाव चल रहा है, नाव का चाल, नाव का चाल दोनों जब जुटेगा, नाव का चाल, तो दोनों का वेलोसिटी क्या, दोनों का वेलोसिटी जब जुटेगा तो किसके बराबर होगा, वेलोसिटी बराबर डिस्टेंस बटा टाइम के बराबर होगा। टोटल डिस्टेंस कितना था एक्स और टाइम कितना लग रहा था चार घंटा, तो एक्स बटा चार घंटा हो जाएगा।
ये धारा के डायरेक्शन में, और अगर धारा के विपरीत दिशा में चलेगा, धारा का विपरीत दिशा मतलब क्या कि इधर होगा, धारा का विपरीत दिशा में होगा तो क्या नाव का चाल, देखिएगा यहीं से बना देते, धारा के विपरीत दिशा में होगा तो क्या पहले नाव का चाल लिखेंगे, नाव का चाल, और उसमें माइनस लिखेंगे, क्या माइनस लिखेंगे धारा का चाल, धारा का चाल जब दोनों घटाएंगे तो क्या होगा, डिस्टेंस बटा टाइम। अभी कितना डिस्टेंस लग रहा है, एक ही डिस्टेंस कवर कर रहा है, लेकिन समय कितना लग रहा है, समय अब की बार लग रहा है पांच घंटा, ठीक। और धारा का, धारा के डायरेक्शन, धारा कितना किलोमीटर से आगे बढ़ रहा है, पानी दो किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से बढ़ रहा है। तो यहां से क्या कीजिए, यहां से निकाल दीजिए, यहां से आराम से निकल जाएगा। यहां से कैसे निकलेगा, देखिए इसको इधर लिखते हैं, ये धारा का चाल है ना, नाव के यहाँ क्या लिखते हैं, यहाँ लिखते हैं, यहाँ लिखते हैं नाव का चाल, और यहाँ क्या लिखते हैं धारा का चाल, धारा। और आराम से क्या कीजिए, काट दीजिए, ये धारा से धारा प्लस माइनस ये कटेगा, तो यहाँ क्या बचेगा, नाव का चाल प्लस नाव का चाल। नाव का चाल हम लोग क्या मानते हैं, नाव का चाल हम लोग मानते क्या है, एक्स किलोमीटर, यानी एक्स और एक्स क्या हो जाएगा, यहाँ मान लेते हैं क्या टू एक्स हो जाएगा, नहीं यहाँ दिख रहा है, इधर लिखते हैं एक्स और एक्स क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा बराबर, यहां से इसको क्या कीजिए, या दो गुने डायरेक्ट लिखिए, दो गुने नहीं, हम लोग को धारा का चाल निकालना और धारा का चाल दिया हुआ है तो धारा से ही रिलेट कीजिए, इसको मत कीजिए, आराम से इसको घटा दीजिए, माइनस है यहाँ माइनस कीजिए, इसको प्लस कीजिए, यहाँ माइनस कीजिए, तो ये नाव का चाल कटेगा। हम लोग को पूछ रहा है धारा का चाल, तो धारा प्लस धारा टू धारा हो जाएगा, टू धारा का चाल, यहाँ धारा का चाल हो जाएगा टू धारा का चाल बराबर, यहाँ से घटा दीजिए एक्स माइनस चार, एक्स बटा चार, एक्स बटा चार माइनस एक्स बटा पांच, यहां तक पहुंचा। और फिर इसको थोड़ा सा हम इरेज करते हैं, मिटाते हैं ये वाला। हम लोग को निकालना क्या है, धारा का चाल, तो यहां से निकालिए तो धारा का चाल क्या हो जाएगा, टू गुने एक्स, सॉरी हम लोग को डिस्टेंस निकालना है ना, टू गुने धारा का चाल, धारा का चाल, धारा का चाल यहाँ हो जाएगा, यानी पानी वाला धारा बराबर, यहाँ से इसको कैलकुलेशन कीजिए तो पंचम का बीस, चार पचे बीस, यानी पांच एक्स माइनस यहाँ क्या हो जाएगा, पंचम का बीस चार एक्स, पांच एक्स माइनस चार एक्स होगा। और फिर धारा का चाल देखिए दिया हुआ है दो किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार, तो यहाँ क्या कीजिए दो गुने दो कर दीजिए धारा का चाल, और बीस किधर आ जाएगा, बीस इधर आ जाएगा, बराबर पांच, पांच में से चार गया क्या आ जाएगा एक्स, तो यहाँ से देखिए एक्स बराबर कितना किलोमीटर निकल रहा है, दो दूनी चार दूनी आठ, यानी अस्सी किलोमीटर क्या करना होगा, तय करना होगा। यानी एक बंदरगाह से दूसरा बंदरगाह के बीच का डिस्टेंस कितना है, अस्सी किलोमीटर।
देखिए करना तो कुछ नहीं था, क्या था कि धारा के चाल प्लस जो नाव का चाल था वो दोनों का ऐड करना था, एक बार जिस तरफ धारा बह रहा है उस तरफ और एक बार अपोजिट साइड में बह रहा है उस तरफ। और एक, एक चीज दिया ही हुआ है कि धारा का चाल कितना है, दो किलोमीटर पर घंटा, तो दो गुने धारा, धारा के चाल बराबर क्या कर दिए, माइनस कर दिए जो इक्वेशन बना था, और इक्वेशन में से निकाले कि धारा का चाल, धारा का चाल कितना था, दो किलोमीटर पर घंटा, यहाँ से आराम से एक्स बराबर अस्सी किलोमीटर डिस्टेंस कवर किया। ठीक, तो बस आज हम इसको यहीं तक खत्म करते हैं और ये मेरे तरफ से खत्म हो गया है। दो क्वेश्चन इसका हम लगा दे रहे हैं स्क्रीन पे, दो क्वेश्चन को क्या करना है आप लोग को सॉल्यूशन करना है। और इसका प्रीवियस वाला क्वेश्चन भी, प्रीवियस वाला वीडियो भी देखिए, उस-, वो भी बहुत काम का चीज है, वहां से भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। ठीक, बस thank you, और लाइक कीजिएगा वीडियो, जितना ज्यादा ज्यादा उसके शेयर कीजिएगा। Thank you, bye.